हलो नमस्ते अदॉप सस्रिया काल केम छो एंड का सकाय दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त नमन गुपता फ्रम कार सॉनेक्स मिनिस्टर रोड हैतराबाद आज हम बात करने वाले अबाउट इस ब्यूर्डफुल किया कैरेंस लग्जिरी वहिकल जी यहां दोस्तों अदर इस घाड़ी के अंदर दोस्तों फोड़े लग्जिरियस प्रोड़क्ट है थोड़े नेससेटी प्रोड़क्स है लेकिन दो ओवरॉल पैकेज जिस तरीके से इसको अपग्रेड होने के बाद इसका लुक आएगा लाज जवाब रहेगा तो जिस गिव यह ग्लिम्स आफ द दालने वाले सबसे पहले तो अब आउट इस ब्यूर्ट फुल एलोई जो इसमें अपडेट होने वारे दोस्तों बाइडिफॉल स्टॉक टायर स्टॉक एलोई 16 इंचेस के आते हैं हम उसे आजटेस निकालकर उसके जगे पर देने वाले दस सेविंटीन इंचेस तायर्स एंड आपको जब रिजल्ट दिखाऊंगा तब रीजन भी बोलुगा कि क्यों इसे हमने अपग्रेड किया है गाडी के अंदर हमें बाइड इफॉल्ट यह एक एंबिएन स्लाइट भी आती है बट दोस्तों यू कन सी हाउस्ट फोकस एं त्रो इस अंबिएन स्लाइट लि इस अनदर लेवल इन फाक्ट दोस्तों इसके साथ जो हमें सिस्टम भी यहां पर बाइड इफोल्ट मिलता है इट इस नो डाउट अवरी क्लासी लुकिंग हैड यूनिट लेकिन फीचर वाइज अगर आप देखोगे इस अब बेसिक टाउट स्क्रीन सिस्टम नो इंटरन जिए डालेंगे यहां पर आप देख सकते हो खाली सा एक प्लीन रिवर्स कैमरा आता है रिवर्स सेंसर आ जाते है दिर इस नो 360 कैमरा ने नथे अट अब हम जो इसमें अपग्रेड करने वाले है वी आर गई तो एडप इड़ अप्ग्रेड करने वाले है वी आर गईज अ कैमरा भाई साव अमेजिंग सा अपग्रेड है वारलेस एंडर डॉटर वारलेस कार प्ले क्यू एलीडी पैनल है मैं बोलते बैठूंगा तो थक जाओंगा बोलते बोलते विकॉस दी अपग्रेड वाट वी अपग्रेड वाट वी अग्शिरी लाइन एडिशन है पूरी तरीके से और भी जादा लग्शिरियस बन चुकी है विकॉस हमने जो इसके अंदर टायर्ज और एलोई अप्रेड किया है हमने जो इसमें टॉट्सक्रीन अप्रेड करा है विद ड्रोन 360 सेट अप जिस तरीके का इसका एक एंबिन स्लेट इंस्टॉल हुआ है भाई the result of this car is now exceptionally high and आप बार ही है आप लोग को देखने के कि किस तरीके से इस गाड़ी का result आया है after the installation of these accessories भाई सबसे पहले तो गाड़ी का side profile देखें just look at the car with this amazing 17 inches tires and alloys भाई कोई बोली नहीं सकता that it is the same current vehicle मतलब जिस तरीके से इसका एक ground clearance उठाए जिस तरीके से अब गाड़ी एक SUV feel आ रही है भाई यकीन मानिए जो भी new महिंद्रा कि Scorpio NIA the heavy bulky vehicle I can literally compare it this look to that I am not saying dimension wise obviously लेकिन ये जो body profiling है उस पे जब 16 inches का tire or alloy था and अब जाकर ये 17 inches का जो fit हुआ है डालने के बाद जिस तरीके से difference आया है in terms of the look and design भाई साब it is actually beautiful and apart from just the uplifting of the car भाई गाड़ी का जो ground clearance increase why आपको जो road grip increase we I have just driven down from my store till over here just the अरीके से stability add up होगई है गाड़ी में और steering में it is all because of the upgrading of the tires to 17 inches दोस्तों a total worth it upgrade and design of the alloys आज हमारे पास massive है because that is our biggest USP today आपका जैसा जो टेस्ट रहेगा I am very sure you won't get disappointed at car sonics क्योंकि we select alloys hand-picked मतलब बहुती जादा selective designs आज हम use करते हैं हमारे पास तो दोस्तों आप देख सकते हो कितना remarkable difference बन चुका है by just adding the 17 inches stars and alloys exterior में हमने कोई जादा changes नहीं किए because this is not a brand new vehicle इसमें already कई सार accessories पहले install थे लेकिन interiors में जो upgrades हुए है जिस तरीके का इसके अंदर एक uplift हुआ है look by adding up the razor ambience light दोस्तों it is again beautiful आप देख सकते हो यहां पर हमने कोई original ambience light आपके जो है वो disturb नहीं करी है on the doors in the door handles in the bottle holders over there and yes dashboard and the flooring भाई पूरी गाड़ी के अंदर यह ambience light installed हुई है can you see the difference एक simple सी logical बात है यहां पर door pad के नीचे के तरफ में आपकी light already है but मैं तर हाथ भी रख रहा हूं तो मुझे दिखाई नहीं दे रही है because that is way too dim but can you see our light over here भाई this is what is the difference between the stock ambience light and हमारी ambience light outedly गाड़ी के अंदर इसका जो एक feel good factor है जिस तरीके से यह install होने के बाद एक you know brightness आ रहा है दिन में भी आपको यह जो दिखाई दे रहा है this is only because of its continuity in the light काहीं पर भी single person भी आपको ऐसा feel नहीं होगा कि you know brightness इदर edges पे dark है और center में light है and the best part दोस्तों पूरा का पूरा mobile app controlled है you can see the colors changing over here जैसा मैं इदर से changes कर रहा हूं the best part is brightness भी मुझे अगर कम करना है तो आप देख सकतों कम हो चुका है मैं जैसा चाहिए brightness मैं उसके ओपर set कर सकता हूं full bright या 10% bright it is totally my call है के नहीं जोड़दार सा अप्ग्रेड but it doesn't end over here friends the beautiful most upgrade in this karen's vehicle is the 360 camera drone view जो हमने इसमें एक नए razor player में install किया मैं बोलूंगा जब ही अंदर आना please wait क्योंकि इसका the best part is when the system boots up so let me just switch off the system for you guys over here आईए दोस्तों आप देख सकते हो this is basically the 8 GB RAM with 128 GB ROM Android Music System screen size 9 inches beautiful glossy black panel के अंदर fit हुआ है flush fitment है on होते ही एक beautiful सा एक animation आएगा showing the brand Razer जो है literally quality oriented the boot up time is very quick in it on होते ही गाड़ी का proper drone 360 view देगा this is the car's entire four sided view the realistic four sided view of the car गाड़ी के चारो तरफ के view के automatic पीछे का view automatic बताएगा so that आपको गाड़ी जब drive करनी है तो it is clearly seen over here and this is basically your new UI over here friends just look at the way this UI is also designed मतलब आपका digital speedometer आपका navigation का widget all your apps over here currently radio चल रहा है या bluetooth चल रहा है वो display and also all your shortcut keys over here अगर मुझे supposing मैं जादा जो use करता हूं apps I can simply select that over here and make sure कि वो मेरे home page में हमेशा से रहे basic से पूरे features है दोस्तों the best part about the system is the speed यह हमारा 8 GB RAM का system है with 128 GB storage ओ भाई और क्या चाहिए मुझे apart from that हमारा यह जो system है दोस्तों it runs on the android platform 12 the only system in India today running on android platform 12 आज कोई brand का कोई system android platform 12 पे चलता ही नहीं है and the best part is the 360 view दोस्तों this is the drone 360 camera जो हमने इसमें डाला है reverse view, front view, right side full view, left side full view, 3D view that is गाड़ी के पूरे चारो तरफ का real time image as it is shown in the system over here apart from that कभी गाड़ी आप पार्क कर रहे हो मॉल में गाड़ी के आगे क्या पिछे क्या you want to just turn around and see ओ भाई इससे better clarity चाहिए क्या look at this technology आज कांकां जा रही है गाड़ी के आगे, पीछे, left, right हर जगे हम पलटा के उससे ऐसा देख सकते हैं भाई आज अगर हम latest एक celtos भी लेते हैं जिसमें 360 camera आता है यह clarity और यह features उसमें भी नहीं है this also records all the foresight जैसा हम travel करेंगे तो कुछ भी अगर accident हो हम इसी system में पुरा rewind करके play करके देख सकते हैं दोस्तों इसकी जो clarity है, इसके जो features है, it is something made in such a way that you don't basically miss out on anything and आज इसकी जो speed भी है, it makes yours कि यह सबसे जादा lag free head unit रहे तो what are you guys waiting for, अगर आप लोग को भी पसंद आया हो हमारा यह head unit, हमारा यह upgrade, तो you know what to do भाई, simple है, वीडियो को like करना है, share करना है to amaze many people you can share and yes, अगर आप चाहते हो कि आपकी भी car is type के accessorize हो, तो simply car sonics को drive down करके आना है and we can get this going, अगर आपको यह system 360 camera यह ambient slide पसंद आई हो, आप चाहते हो कि we courier it to you over there, जी हाँ दोस्तों, we can do that also, तो let me know whatever thing it is on my whatsapp number, जो आपको निक्चे भी screen में display कर रहा है and I'll get back to you with all the details, thank you so much friends for watching the video, अज़ और आपक